जय सिया राम। तो आज हम set-2 2022 उसका part-3 करेंगे। उसमें क्वेश्चन नंबर 5 का क्या है कि एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में प्रेरकत्व एल, धारिता सी तथा ओमीय प्रतिरोध आर श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। परिपथ की प्रतिबाधा का व्यंजक ज्ञात कीजिए, प्राप्त कीजिए। तो मान लेते हैं कि ये जो है हमारा परिपथ है, इसमें एक प्रेरकत्व एल है, संधारित्र सी है और एक प्रतिरोध आर है। इसको हमने एक प्रत्यावर्ती धारा स्रोत से जोड़ा है, जिसका जो विभवांतर है वो कुछ इस प्रकार से चेंज होता रहता है, वी बराबर V naught sine omega T. अब मान लेते हैं कि जब कि ये तीनों के तीनों जो है श्रेणी क्रम में है, तो करंट तो अगर यहाँ से आई करंट जा रहा है तो इसमें भी आई जाएगा, इसमें भी आई जाएगा, इसमें भी, पूरे परिपथ में तीनों में आई करंट जाएगा। और विभवांतर इसके सिरों में मान लेते हैं विभवांतर जो है वो वी एल है, ठीक है। इसके सिरों में विभवांतर वी सी है और इसके सिरों पे विभवांतर जो है वी आर है। अब जो टोटल विभवांतर है उसको मैं ऐसे नहीं लिख सकता कि V equal to V L plus V C plus V R। क्यों? क्योंकि देखो जब देखो ये प्रत्यावर्ती धारा स्रोत, प्रत्यावर्ती धारा का मतलब क्या है, जैसे करंट ऐसे जा रहा है एक सेकंड में, मतलब एक सेकंड में करंट एक बार ऐसे गया, फिर ऐसे ऐसे, वो अपने जैसे 50 हर्ट्ज का करंट है तो वो एक सेकंड में अपनी डायरेक्शन बदलेगा 100 बार, तो एक बार ऐसे करंट जा रहा है, एक बार ऐसे। तो देखो जो ये प्रेरकत्व एल और जो ये संधारित्र सी, ये एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट फेज में होता है। अपोजिट फेज मतलब जब इसमें करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, तो इस वाले में इसमें करंट इस डायरेक्शन में आएगा। रियली? जी हाँ रियली। मतलब इसमें अगर पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, इसमें वी एल निगेटिव है, तो इसमें जो है इसके अपोजिट मतलब वी सी होएगा। ओके, मतलब इनका जो विभवांतर है वो एक दूसरे से क्या है 180 डिग्री के फेज में। और जो वी आर है ये अलग ही केस है, ये जो है ये जो है करंट के साथ फेज में होता है। ये जो है करंट से इसका वी एल जो है 90 डिग्री फेज में आगे, ये 90 डिग्री पीछे, मतलब ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट हो जाते हैं। तो कुछ ऐसा सिनेरियो है, यानी कि अगर ये जो है करंट है आई, ठीक है, तो वी आर तो जो है मेरा वो इसी डायरेक्शन में है, वी एल जो है वो इससे जो है 90 डिग्री आगे है, और जो वी सी है वो 90 डिग्री पीछे। तो लेट सपोज कि वी एल जो है, अब ये दोनों तो एक दूसरे से डायरेक्टली घट ही जाते हैं, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल ही अपोजिट में है। तो मान लेते हैं कि वी एल जो है, वैसे इनका अंतर लेना है हमें V L minus V C का, क्योंकि घटेंगे ये। तो मान लेते हैं कि वी एल जो है वी सी से ज़्यादा है, तो इधर जो है V L minus V C हो जाएगा और इधर जो है वी आर हो जाएगा। अब इन दोनों के बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, ठीक है। ये अगर वी सी वी एल से ज़्यादा होता तो हम मान लेते कि इधर V C minus V L है और इधर वी आर है, और इनका अगर मुझे अब परिणामी विभव निकलना है, विभवांतर कहूँ या वी, तो क्या होगा, अगर देखो दो एक तरीके से वेक्टर चाहिए और एक दूसरे से 90 डिग्री पे है, तो जो वी होगा वो होगा, या वी स्क्वायर लिखूँ मैं, वी स्क्वायर होगा V R square plus V L minus V C का स्क्वायर। ओके, वी परिणामी कुछ ऐसे वी होगा ये। ओके, इससे फाई एंगल बनाते हुए, यानी वी आर में और वी में, या करंट की भी करंट से जो परिणामी विभव है वो कितने फेज में आ गया, इधर इस, इस अगर वी एल का वैल्यू वी सी से ज़्यादा है तो वो फेज में आगे होगा करंट से, और अगर वी सी की वैल्यू वी एल से ज़्यादा है तो वो क्या होगा, करंट से फेज में पीछे होगा। ओके, और तो ये वैल्यू आ जाएगी मेरी, ये वाली भी V L minus V C ही है, और पाइथागोरस थ्योरम आपको पता ही है। ओके, अब यहाँ से मैं वी लिख देता हूँ, वी बराबर under root V R square plus अरे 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 वी एल माइनस थोड़ा और ब्राइट वी सी का स्क्वायर। ओके, अब जो विभवांतर है या परिपथ का, उसको मैं लिखूंगा करंट इनटू परिपथ की जो प्रतिबाधा है आई है। ओके, जो मेरा वी आर होगा वो होगा I into R square plus जो वी एल होगा वो होगा I into X L. X L क्या होता है, प्रेरकत्व का जो प्रतिघात होता है, प्रेरणीय प्रतिघात, और ये आई एक्स सी इसका स्क्वायर। अब यहाँ से अगर मैं आई स्क्वायर कॉमन ले सकता हूँ, रूट में से निकल के आई बचेगा, I Z equal to I और रूट में R square plus X L minus X C का स्क्वायर, यानी जेड इक्वल टू आ जाएगा मेरा अंडर रूट में R square plus X L minus X C का स्क्वायर। ये होगी मेरी परिपथ की प्रतिबाधा।
अगर देखो, अगर मेरे को इस में कलांतर निकालना हो तो टेक दिस ट्रायंगल, ये एंगल क्या है, फाई है, इधर ये क्या है, वी आर है जिसकी डायरेक्शन आई में ही होती है, मतलब कला उसकी, और इधर क्या है V L minus V C, और यूज टेन, क्योंकि जो टेन होता है वो क्या होता है, लंब बटे आधार होता है, तो हम लिख सकते हैं tan phi equal to V L minus V C upon V R, ये हो जाएगा। इसको एक्सएल में भी चेंज कर सकते हैं, इसको इक्वल टू होगा XL minus X C upon X, oh sorry ये तो आर होगा ना, प्रतिरोध इसका तो XL minus X C upon R. अब देखो इसी में अगर एक्स सी की वैल्यू ज़्यादा होगी तो फाई क्या आ जाएगा, निगेटिव आ जाएगा। इसका मतलब होगा कि जो मेरा वी है वो आई से फेज में क्या है, पीछे है। मतलब अगर फाई की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो फेज में वी आगे है, और निगेटिव आती है तो फेज में क्या है, पीछे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना, ये है कि एक जो ब्राइटनेस, एक समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेट का व्यास 6 सेंटीमीटर है। व्यास दिया मतलब जो प्लेट है वो वृत्ताकार हो गया मतलब, तथा उसके उसमें परावैद्युत के रूप में वायु है, मतलब के इक्वल टू वन। यदि इस संधारित्र की धारिता 200 सेंटीमीटर व्यास वाले गोले के समान हो तो इसकी प्लेटों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो एक साइड तो जो है मेरा समांतर प्लेट संधारित्र है, ठीक है, और जो प्लेट्स है उसकी वो भी कैसी है, वो ऐसी है कुछ, ओके। एक साइड तो मेरा ये वाला संधारित्र है, थोड़ा क्लैरिटी में आ जाए भाई। इसकी धारिता कुछ है, इसकी धारिता क्या होगी, इसकी धारिता होगी एप्सिलॉन नॉट ए, ए क्या है इसकी प्लेटों के प्लेट का क्षेत्रफल ए, और जो है इनके बीच की दूरी अगर डी है तो अपॉन डी, ये इसकी धारिता होगी। और दूसरी ओर है एक गोला, ठीक है, एक गोला है जिसका व्यास जो है वो 200 सेंटीमीटर है, मतलब इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, वो 100 सेंटीमीटर है, ठीक है। दूसरी ओर है ये, तो इसकी धारिता क्या होगी, इसकी धारिता होती है four pi epsilon naught R, R मतलब ये 100 सेंटीमीटर, ओके।
और ये दोनों चीज़ें क्या होगी, आपस में इक्वल होगी। ओके, तो एप्सिलॉन नोट से एप्सिलॉन नोट कैंसिल हो जाएगा। एरिया जो होगा, एरिया इधर अगर इस प्लेट की रेडियस में आर बोल लूँ, जो कि क्या होगी, इसका व्यास छः सेंटीमीटर है तो वो तीन सेंटीमीटर होगी, तो इसका एरिया हो जाएगा पाई इंटू थ्री और सेंटीमीटर और इसका स्क्वायर, क्योंकि एरिया क्या होगा इसका पाई आर स्क्वायर होगा, तो पाई आर की वैल्यू रखी उसका स्क्वायर कर दिया, upon D equal to four pi into ये आर कितना ही है सौ सेंटीमीटर, हंड्रेड सेंटीमीटर। तो pi will cancel pi, very good. And now यहाँ पे हो जाएगा तीन का स्क्वायर नौ सेंटीमीटर स्क्वायर अपॉन डिवाइड में इधर आ जाएगा फोर इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर और डी जो है वो इधर चला जाएगा। तो यहाँ एक सेंटीमीटर से सेंटीमीटर मर जाएगा, ठीक है, और फोर से नाइन को डिवाइड करेंगे तो आएगा two point two five into ten to the power ये सो ऊपर माइनस टू सेंटीमीटर, ये आ जाएगी डी की वैल्यू। ओके, ये हो गया। हम्म, या फिर जो है इसको मीटर में भी हम चेंज कर सकते हैं, two point two five into ten to the power centimetre को मीटर में माइनस टू और आ जाएगा फोर मीटर, ये डी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि एक वृत्ताकार धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक निगमित कीजिए। ऑलराइट, तो ये है मेरी वृत्ताकार कुंडली और इसकी जो रेडियस है आर इसकी रेडियस है, वो इसमें I current जा रहा है, ठीक है, I current जा रहा है। तो अगर मैं इसमें इसका कोई भी पार्ट लूँ D L, okay, D L इसका एक हिस्सा लिया डी एल, एंड कोई भी अगर मैं डी एल लेता हूँ तो वो इससे क्या होगा, आर ई डिस्टेंस पे होगा, ठीक है, तो उसकी डिस्टेंस क्या होगी, सेंटर से सेंटर पे निकालना है, वो आर डिस्टेंस होगी। और इधर अगर मैं इधर अंगूठा करके इसकी डायरेक्शन में अपनी उंगली कर्ल करके देखना, तो हर एक डी एल की वजह से जो चुंबकीय क्षेत्र होगा इस पॉइंट पे वो क्या होगा, वो अंदर की ओर होगा, ठीक है। कहीं पर भी अगर मैं इधर भी रखूँ, इधर का भी एक डी एल लूँ तो उधर भी करके देखूँ तो सारे के सब के सब के जो चुंबकीय क्षेत्र होंगे वो अंदर की ओर होंगे, मतलब सबके सबके चुंबकीय क्षेत्र जुड़ जाएंगे। यानी डीएल की वजह से चुंबकीय क्षेत्र क्या है, बायो-सेवर्ट के नियम से डीएल की वजह से चुंबकीय क्षेत्र होगा अब देखो ये जो डीएल की डायरेक्शन होगी और आर की जो ये होगी, इनके बीच का जो एंगल भी क्या होगा, वो 90 डिग्री का होगा। कितने का? 90 डिग्री का, क्योंकि जो वृत्त की स्पर्श रेखा होती है वो वृत्त की त्रिज्या की हमेशा क्या होती है, लंबवत होती है, 90 डिग्री। तो बायोसेवर्ट के नियम से, बायोसेवर्ट के नियम से डीएल जो इसका टुकड़ा है, टुकड़े के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र होगा डीवी, वो होगा mu naught upon four pi I D L और साइन नाइन्टी डिग्री या साइन नाइन्टी की वैल्यू वन ही हो जाएगी अपॉन आर स्क्वायर. ओके, और कुल चुंबकीय क्षेत्र यहाँ पे लिख दो कुंडली के केंद्र पर, कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र, कुल चुंबकीय क्षेत्र बी होगा, वो होगा इंटीग्रेशन ऑफ डीबी। इंटीग्रेशन का मतलब हम हर एक डीएल डीएल को क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, ठीक है। तो डीएल डीएल के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र है उसको जोड़ रहे हैं, सॉरी। तो डीबी की वैल्यू होगी mu naught upon four pi I D L upon R square. तो जो आर है हर एक डीएल के लिए वो आर क्या है, आर तो कांस्टेंट ही है, है तो इनमें जो है आर कांस्टेंट है, धारा करंट आई कांस्टेंट है, बाकी जो इतने भी कांस्टेंट है उसको हम बाहर लिख लेते हैं, I upon R square integration D L. वो सारे के सारे जो डी एल है उसका इंटीग्रेशन होके जो आएगा वो क्या होगा, वो वृत्त की परिधि होगी, ठीक है। ये भी डी एल, ये भी डी एल, सारे डी एल जोड़ूँ मैं तो इंटीग्रेशन डी एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, वृत्त की परिधि। और वृत्त की परिधि कितनी होती है, वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर. ओके, तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, एक टू से फोर कैंसिल हो गया, टू बचेगा, आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा, और बी जो है मेरा वो आ जाएगा mu naught upon two I upon R, ये आ जाएगा मेरा चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। और हम लिखेंगे अगर कुंडली में एन फेरे हैं, ठीक है, आपको पता है पेपर में अच्छे से लैंग्वेज लिखनी होती है ना, तो अगर कुंडली में फेरों की संख्या एन है तो बी बराबर mu naught N I upon two R, ये फॉर्मूला कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का। अब अगला क्वेश्चन है कि दो बिंदु आवेश है, एक जो है वो है प्लस का नाइन ई और दूसरा है प्लस का ई, परस्पर ए दूरी पर है। ओके, बताइए कि एक तीसरे बिंदु आवेश क्यू को दोनों बिंदु आवेश से मिलाने वाली रेखा पर कहाँ रखा जाए कि वह संतुलन में, मतलब उस पर कोई नेट फोर्स ना हो, ठीक है, फोर्स तो दोनों की वजह से लगेगी बट नेट फोर्स जीरो हो उस पर। तो सपोज इधर ये जो है चार्ज है प्लस का नाइन ई, और थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं, और जो है इधर ये चार्ज है प्लस का ई, ओके। और इनके बीच की जो क्लियर नहीं आ रहा दूरी है वो है ए। तो हमें एक पॉइंट देखना है जिस पे उस पे कोई फोर्स ना लगे, मतलब उस पॉइंट पे देखो प्लस क्यों है, तो इनके बीच की लाइन में किसी पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र जीरो होगा, तो हमें वो पॉइंट फाइंड आउट करना है जिस पॉइंट पे विद्युत क्षेत्र जो है जीरो। अब इधर कम आवेश है, इधर ज़्यादा आवेश है, तो वो इसके ही पास होगा कहीं। हम बोलेंगे कि वो इस वाले से एक्स दूरी पे है, ठीक है, नाइन ई से एक्स दूरी पे, ठीक है। टोटल जो डिस्टेंस है इनकी वो ए है, वो तो कितनी है, वो ए है, और ये पॉइंट की डिस्टेंस इससे क्या है, एक्स है, तो ई से क्या बचेगी इसकी डिस्टेंस ए माइनस एक्स, ये बचेगी, ठीक है। और इसका विद्युत क्षेत्र का परिमाण, इसका विद्युत क्षेत्र का परिमाण घटा के इस पॉइंट पर कुल विद्युत क्षेत्र क्या बचना चाहिए, जीरो बचना चाहिए, ठीक है। तो इसके कारण विद्युत क्षेत्र होगा यहाँ पे विनो की के इंटू नाइन ई। देखो किसी बिंदु आवेश क्यू के कारण विद्युत क्षेत्र होता है के Q upon R square, जहाँ के की वैल्यू क्या होती है one upon four pi epsilon naught, ये होती है। तो इसकी वजह से जो होगा K nine E upon X square और माइनस इसकी वजह से जो होगा वो होगा के आवेश है ई अपॉन इसकी दूरी है ए माइनस एक्स, तो ए माइनस एक्स का स्क्वायर और कुल विद्युत क्षेत्र होना चाहिए जीरो, ठीक है। क्योंकि इसकी जो दिशा होगी इसकी वजह से इधर दिशा होगी, इसकी वजह से इधर दिशा होगी, इसलिए इनके जो विद्युत क्षेत्र है वो घट गए हैं। अब इसमें से देखो क्या कॉमन आ जाएगा, के जो है वो कॉमन आके इधर जीरो में चल जाएगा, ई जो है कॉमन आके इधर जीरो में चले जाएगा, ये हो जाएगा नाइन अपॉन एक्स स्क्वायर और minus one upon A minus X का स्क्वायर इक्वल जीरो। इसको भी इधर ले आएंगे, nine upon X square equal to one upon A minus X. अब जो है स्क्वायर रूट ले लेंगे तो थ्री अपॉन एक्स आएगा इधर और इधर इधर स्क्वायर है ये फिलहाल अभी, और स्क्वायर रूट लेने पे होगा वन ए माइनस एक्स। तो जब हम इसको सोल्व करेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा three A minus three X और इक्वल टू एक्स, तो three A equal to three X इधर जाएगा फोर एक्स, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री ए बाई फोर। क्या आ गया, three A equal to four X है, इसका मतलब X equal to three A by four. तो वो बिंदु जो होगा वो नाइन ए आवेश से थ्री ए बाई फोर, यानी जो एक्स की वैल्यू कितनी आई है, थ्री ए बाई फोर दूरी पे होगा, और प्लस ई आवेश से क्या होगा, ए बाई फोर दूरी पे। तो एक ऐसा बिंदु देखो जो नाइन ई आवेश से थ्री ए बाई दूरी पे हो और ई आवेश से ए बाई फोर दूरी पे हो, तो वो ये पॉइंट होगा, क्योंकि इससे थ्री ए बाई फोर दूरी पे तो कहीं भी पॉइंट हो सकते हैं नहीं, बट इससे कितना होना चाहिए वो ए बाई फोर दूरी पे, या ऐसा कहे कि इन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा पर नाइन ई आवेश से क्या होगा, थ्री ए बाई फोर दूरी पे जो पॉइंट है और रेखा पे भी इन, इनके बीच में कहीं पे वो पॉइंट पे क्या होगा, ये यहाँ पे विद्युत क्षेत्र जीरो होगा। तो यहाँ पर अगर मैं उस क्यू आवेश को रखता हूँ तो वो जो होगा संतुलन में होगा, उस पर कोई बल नहीं लगेगा, नेट फोर्स नहीं लगेगी, ठीक है। बल तो ये भी बल लगाएगा, ये भी बल लगाएगा, पर दोनों के बल क्या हुए, कैंसिल हो जाएंगे। अब नेक्स्ट ये क्वेश्चन है कि यौगिक सूक्ष्मदर्शी से प्रतिबिंब का बनना स्वच्छ किरण आरेख बनाकर समझाइए। ओके, तो बनाते हैं हम अपना चित्र, देखते हैं पेन से बनाया हुआ भी दिख जाएगा क्या। देखो तो मेरे पास एक अभिदर्शक लेंस होगा, ये शायद उतना बेहतर नहीं दिखेगा, हम्म, हम्म, इसको ले लेता हूँ, चलो यहाँ बनाते हैं। तो एक है मेरे पास अभिदर्शक लेंस और एक है मेरे पास नेत्रिका। तो अभिदर्शक लेंस का काम क्या है कि हम इसके पास वस्तु रखेंगे, ठीक है, जो कि क्या होगी, इसके फोकस से थोड़ी सी दूर होगी, ताकि जो है इसका वास्तविक प्रतिबिंब ये बनाए, ठीक है। इधर हम इसका ये फोकस लिख लेते हैं एफ, थोड़ा जूम इन कर लेते हैं, एफ नोट, ये इसका फोकस है, ठीक है। और यहाँ पे जो है मेरी वस्तु रखी हुई है, ये रखी हुई है वस्तु, और इसका ये कहीं प्रतिबिंब बनेगा, ये वस्तु बोल देते हैं हम ए बी, इसका ये प्रतिबिंब बनाएगा कहीं पे ऐसे, हम्म, हम्म, एंड एक प्रकाश किरण जो है समांतर ले गए तो वो इसके एफ नोट से होके जाएँगी, एफ नोट डैश इसको फोकस से। दूसरी प्रकाश किरण जो है हम इसके प्रकाशिक केंद्र से ले जाते हैं, ठीक है, जो कि सीधी जाएगी। और इधर ये जो है, इधर ये बन गया इसका प्रतिबिंब, बहुत पास बना दिया हमने नेत्रिका ने, तो ये इसका प्रतिबिंब बन गया है ए डैश, सॉरी ये तो बी डैश है, उल्टा प्रतिबिंब बनेगा ना, और इधर ए डैश, तो ये ए डैश बी डैश इसका प्रतिबिंब बन गया। अब इधर जो है नेत्रिका का फोकस होगा कहीं, तो ये एफ ई है, ये पॉइंट जो है, ये पॉइंट ये क्या है, ये एफ ई मतलब नेत्रिका का फोकस, यानी जो इमेज बने इसके अभिदर्शक लेंस से वो या तो इसके फोकस पे बने, अगर फोकस पे बनेगी तो अंतिम प्रतिबिंब मेरे को अनंत पे प्राप्त होगा, या फिर फोकस से के भी और नज़दीक रहे, लेंस के ध्रुव के और फोकस के बीच में रहे इस वाले के, ठीक है। तो ये क्या करेगा, अब ये इसका आभासी और बड़ा प्रतिबिंब बना देगा, ठीक है। तो एक प्रकाश किरण जो है ऐसे समांतर ले जाते हैं, वो इसके भी फोकस से होकर जाएगी, और एक इसके प्रकाशिक केंद्र से ले जाते हैं, ठीक है, और ये कहीं ऐसे यहाँ पे मिलेगी। और ये तो ये जो नेत्रिका लेंस है ये क्या करेगा, ये बना रहा है आभासी और बड़ा प्रतिबिंब, ठीक है, क्या ए डैश और बी डैश, ये मेरा प्रतिबिंब बनेगा। सिंपल सी चीज़ है। सबसे पहले अभिदर्शक जो है वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, और नेत्रिका उसका जो है और थोड़ा बड़ा बनाता है, और नेत्रिका उसका और बड़ा प्रतिबिंब बना देता है, ठीक है। तो कुल मिला के जो है हमें छोटी वस्तु क्या करते हैं हम उसको बड़ी करके देख लेते हैं। ऐसे मेरा जो यौगिक सूक्ष्मदर्शी है वो कार्य करता है, ऐसे प्रतिबिंब बनाता है। इधर आँख रखोगे तुम अपने, है ना, और देखोगे इसको, तो ये इसका आरेख है। तो आज की वीडियो में यहीं तक कर लेते हैं, फिर अगली वीडियो में देखेंगे आगे। बोलो जय सिया राम।